Hariyali Teej kab hai 2023 18 या 19 अगस्त। शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, तृतीया तिथि, आज जरूर करें ये एक काम। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल 2023 में हरियाली तीज कब है, पूजा मुहूर्त, विधि, नियम और इस दिन किए जाने वाले उपायों के बारे में।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में।
शास्त्रों में सावन का महीना व्रत त्योहार पूजा पाठ की दृष्टि से बहुत शुभ होता है। इस महीने की गई शिव आराधना से मनोकामना पूरी होती है। पंचांग के अनुसार सावन के महीने में शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को तीज मनाई जाती है। इसे हरियाली तीज या श्रावणी तीज भी कहते हैं। मान्यता है कि इसी दिन भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का पुनर्मिलन हुआ था। इस दिन व्रत रखने से महिलाओं को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं साल 2023 में हरियाली तीज व्रत की सही तिथि, पूजा मुहूर्त, विधि, नियम और इस दिन किए जाने वाले उपाय क्या हैं। हरियाली तीज शुभ मुहूर्त 2023। साल 2023 में हरियाली तीज का व्रत 19 अगस्त शनिवार को रखा जाएगा। तृतीया तिथि शुरू होगी 18 अगस्त रात्रि आठ बजकर एक मिनट पर। तृतीया तिथि समाप्त होगी 19 अगस्त रात्रि दस बजकर उन्नीस मिनट पर। हरियाली तीज पूजा विधि। हरियाली तीज के दिन शिव पार्वती की पूजा के लिए महिलाओं को प्रातः स्नान के बाद व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इसके बाद सोलह श्रृंगार कर काली मिट्टी से शिव पार्वती तथा गणेश जी की प्रतिमा बनाएं। अब प्रतिमाओं को एक चौकी पर स्थापित कर उनका श्रृंगार करें। माता पार्वती को सुहाग सामग्री अर्पण करें। इसके बाद सभी देवी देवताओं का आवाहन कर विधिवत पूजा कर तीज व्रत की कथा पढ़ें या सुनें। अंत में माँ गौरी और भगवान शिव से सौभाग्य की कामना करते हुए पूजा संपन्न करें। हरियाली तीज व्रत के नियम। हरियाली तीज व्रत के नियम अनुसार इस दिन प्रातःकाल स्नान के बाद व्रती महिला को सोलह श्रृंगार करने चाहिए। इस दिन उपवास कर हरियाली तीज व्रत कथा का श्रवण करना शुभ होता है। पूजा के समय शिव पार्वती की पूजा कर देवी पार्वती को श्रृंगार सामग्री अर्पित करनी चाहिए। इस व्रत में तामसिक चीजों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पूजा के बाद सुहाग का सामान दान करना बहुत शुभ होता है। हरियाली तीज सौभाग्य प्राप्ति उपाय। मान्यता है कि हरियाली तीज के दिन पति पत्नी दोनों को मिलकर भगवान शिव का जलाभिषेक करने पर अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए इस दिन पति पत्नी को साथ में मिलकर शिव पार्वती की पूजा कर उन्हें खीर का भोग अर्पित करना चाहिए। जिन जातकों के विवाह में देरी हो रही है तो हरियाली तीज के दिन उन्हें माता पार्वती के चरणों में हल्दी की ग्यारह गांठ अर्पित करनी चाहिए। लेकिन ध्यान रखें कि शिव जी को हल्दी ना चढ़ाएं।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।